So hello and welcome you all I am Rohit from Mahajan trader. So guys आज हम बात करने वाले हैं टाटा के एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो आने वाले टाइम में मल्टीबैगर बनेगा। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ गाइस, क्योंकि टाटा के सारे शेयर्स अपसाइड ट्रेंड कर रहे हैं और आज आपने देखा ही होगा टाटा मोटर्स काफ़ी हद तक बढ़ गया है, काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ उसमें आ रही है और इतनी रैली उसमें देखने को मिली। और जापान के साथ क्या कुछ उसने डील की है, आपको आपको ये वीडियो देखना वीडियो वीडियो देखना तो टाटा मोटर्स का वीडियो मैंने डाल के रखा है, आप वो वीडियो देख सकते हो। और अब हम बात करने वाले हैं TTML के बारे में। तो गाइस अगर आप एक बिगिनर हो, अगर आप एक बिगिनर हो, आपको ऐसे स्टॉक में इन्वेस्ट करना है तो आपके लिए इससे अच्छा स्टॉक और कोई नहीं होगा, क्योंकि Tata T T tata television tele service Maharashtra limited एक मल्टीबैगर स्टॉक बनने वाला है। ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आपने देखे ही होंगे टाटा के सारे शेयर अपसाइड जा रहे हैं और ये शेयर भी आने वाले टाइम में मल्टीबैगर बनेगा ही बनेगा। सो गाइस आज हम स्टॉक के बारे में बात करेंगे, क्या कुछ इसके वॉल्यूम्स है, और काफ़ी वीडियोस हमने पहले भी इस पर बना चुका हूँ, अगर देखना हो तो आप देख सकते हो। और आज फिर से हम इस पे वीडियो बना रहे हैं गाइस, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक देखना। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के Latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो, तो देख सकते हो टाटा TTML के बारे में बात करने वाले, उसके करंट प्राइस आज उसने कहाँ पर क्लोजिंग दी है। तो क्लोजिंग की अगर बात करें तो आप देख सकते हो पैंतीस रुपये पैंतीस पैसे पर स्टॉक ने आज क्लोजिंग देता हुआ हमें नज़र आ रहा है। वही अगर बात करें रिटर्न्स की तो 20 पैसा स्टॉक अपसाइड की ओर बढ़ता हुआ हमें नज़र आ रहा है। और वही अगर बात करें यहाँ पर तो ज़ीरो पॉइंट सत्तावन परसेंट के आसपास की तेज़ी के साथ ये बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, परसेंट तक बढ़ रहा है, लगभग ज़ीरो पॉइंट सत्तावन परसेंट की तेज़ी के साथ स्टॉक बढ़ता हुआ दिख रहा है। वही अगर देखा जाए तो आज मार्केट ये स्टॉक थोड़ा साइडवेज था और टाटा मोटर्स की अगर बात की जाए तो काफ़ी उसमें बुलिशनेस हमें नज़र आ रही है। सो गाइस वही अगर बात की जाए आज ओपन हुआ था पैंतीस रुपये पचपन पैसे पे, हाई लगाया था पैंतीस रुपये नब्बे पैसे का और लो लगाया था इसने पैंतीस रुपये तक का। और अगर मार्केट कैप की बात करेगा इस तो मार्केट कैप भी आप देख सकते हो लगभग six point eight six thousand crore के आसपास का मार्केट कैप है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है गाइस। तो अगर बात करें हम इसके रेजिस्टेंस लेवल के बारे में, तो रेजिस्टेंस लेवल के बारे में क्या कुछ इसके रेजिस्टेंस लेवल है, तो आप रेजिस्टेंस लेवल भी आप देख सकते हो। यहाँ पर छत्तीस रुपये जीरो सात पैसे के आसपास का फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अगर सेकंड की बात करूँ तो छत्तीस रुपये अट्ठानवे पैसे के आसपास है। वही अगर बात करूँ थर्ड रेजिस्टेंस लेवल की तो सैंतीस रुपये बासठ पैसे के आसपास नज़र आ रहा है। तो वही सपोर्ट लेवल की एक भी बात कर लेगा इस तो सपोर्ट लेवल भी हम देख लेते हैं तो चौंतीस रुपये अब बावन पैसे के आसपास का सपोर्ट लेवल है। वही अगर सेकंड सपोर्ट लेवल की बात करूँ गाइस तो तैंतीस रुपये अट्ठासी पैसे के आसपास है और थर्ड सपोर्ट लेवल की बात करें तो बत्तीस रुपये सत्तानवे पैसे के आसपास यहाँ पर नज़र आ रहा है। तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल के बारे में हमने बात कर लिया है और अब बात करने जा रहे हैं गाइस हम इसमें क्या कुछ प्राइस वॉल्यूम्स हमें देखने को मिले, क्या कुछ प्राइस परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला है, तो प्राइस परफॉर्मेंस के बारे में हम देखने वाले हैं। तो प्राइस परफॉर्मेंस के बारे में अगर बताओ गाइस तो पिछले थ्री इयर्स का पीछे से अगर बैक टेस्ट करें हम इसका तो छः सौ पॉइंट तैंतीस परसेंट के आसपास ये था और प्लस में था। और उसी के बाद अगर देखा जाए वन ईयर का तो एक हज़ार एक सौ छत्तीस पॉइंट चौरासी परसेंट की तेज़ी थी इसमें। और वही अगर देखी, देखा जाएगा इस तो अगर देखें तो ईयर हाफ़ की तो आप देख सकते हो और तो तीन सौ तिरतालीस पॉइंट चालीस परसेंट के आसपास है। वही अगर थ्री मंथ्स की बात की जाए तो जीरो पॉइंट सत्तावन ही था, काफ़ी कम इसमें देखने को मुझे मिल रहा है। वही अगर वन मंथ की बात करूँ तो one point forty four percent के आसपास आपको दिख जाएगा। वही गाइस अगर बात करें हम पिछले वन वीक की तो एवरेज वन वीक का अगर निकाला जाए तो माइनस में चल रहा है, minus two point fifty percent के आसपास हमें नज़र आ रहा है। तो माइनस में है, बट देखना होगा कि आगे इसमें क्या कुछ हो सकता है। तो उसके बारे में भी जैसे ही अपडेट होगा आगे मैं बताते रहूँगा, तो आप देख सकते हो अगर टी टी में मिल के। और ट्रेड वैल्यू के बारे में अगर गाइस बात कर ले तो ट्रेड वैल्यू आप देख सकते हो चौदह लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल रहा है। वही अगर एस्टरडे की बात करें तो आज हालांकि कम है गाइस, बड़े बढ़ सकता है आने वाले टाइम में। यस्टरडे की अगर बात करें तो 17 लाख का ट्रेड वैल्यू था और कॉम्बिनेंट डिलीवरी की बात करें तो वो भी 100% थी 17 लाख। और वही अगर बात की जाए गाइस यहाँ पर वन वीक के एवरेज की तो 23 लाख के समथिंग यहाँ पर नज़र आ जाएगा। वही अगर बात करें तो 100% तक यहाँ पर भी आपको दिख जाएगा। वही वन मंथ का एवरेज निकाला जाए तो 24 लाख के समथिंग है और 100% की यहाँ पर भी हमें देखने को मिल रही है। तो काफ़ी कुछ पॉजिटिव इसमें है और 14 लाख ही यहाँ पे भी कॉम्बिनेंट डिलीवरी हमें देखने को मिलेगी। तो अभी आगे जाए और वही कम्युनिटी सेंटिमेंट्स की अगर कॉल या कॉल के बारे में बात की जाए तो बाय कॉल यहाँ पर आप देख सकते हो 89% के आसपास की बाय कॉल है गाइस। 89% के आसपास की बाय कॉल हमें देखने को मिल रही है। वही अगर बात की जाए गाइस इसमें 7% की सेल कॉल हमें देखने को मिल रही है। सेवन परसेंट की सेल कॉल भी हमें यहाँ पर देखने को मिल सकती है। और वही अगर देखी जाए तो 4% तक की होल्डिंग है। तो होल्डिंग और जो बाइंग है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस। और वही इसमें फंडा है कि 89 जो 89% तक की बाइंग मतलब बायर्स अभी भी हायर इसमें हो सकते हैं, बायर्स की अभी भी इसमें हावी है और बायर्स का ही इसमें दबदबा रहने वाला है आने वाले कुछ दिनों तक और आने वाले टाइम में और भी ये ज़्यादा बढ़ सकता है गाइस। तो अगर वही अगर बात की जाए इसमें रेवेन्यूज़ की, तो रेवेन्यूज़ क्या कुछ हमें देखने को मिल रहा है। तो रेवेन्यूज़ भी हम देखें तो 2017 के रेवेन्यू की अगर मैं बात करूँ तो 2017 के रेवेन्यू में अगर देखा जाए तो 2721 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू जनरेट हुआ था। वही 2018 में देखें तो 1878 करोड़ के आसपास था गाइस। वही 2019 में देखें तो 1277 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू था। वही 2020 में अगर देखा जाए तो गाइस यहाँ पर 1077 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू था। वही 2021 में अगर गाइस देखूँ तो 1043 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ईयर ऑन ईयर रेवेन्यू काफ़ी डाउन ट्रेंड में हमें जाता हुआ दिख रहा है और ये काफ़ी हद तक नीचे की ओर ही हमें जाता हुआ दिख रहा है गाइस। और वही अगर बात करें इसमें मेन टॉपिक है प्रॉफिट का, तो प्रॉफिट में अगर देखा जाए तो यहाँ पर पॉजिटिव वे में थोड़ी बहुत हमें यहाँ पर होप देखने को मिल रही है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अगर देखा जाए तो 2017 की अगर बात करें तो 2356 करोड़ के आसपास माइनस में हमें दिखाई दे रहा है। वही अगर बात करेगा इस 2018 की 2018 की बात कर लूँ तो 2018 में 9,841 करोड़ के आसपास माइनस में था नेट प्रॉफिट। वही गाइस अगर 2019 की मैं बात करूँ तो 2019 में आप देख सकते हो लगभग छः परसेंट तक माइनस में था। और यहाँ पर नेट प्रॉफिट वही 2019 की बात 20 की बात कर लेगा इस तो दो हज़ार बीस में 2020 में अगर देखा जाए तो तीन हज़ार सात सौ चौदह करोड़ माइनस में दिख रहा है। वही अगर बात करूँगा इसमें 2021 की तो एक हज़ार नौ सौ छियानवे करोड़ तक माइनस में है। तो यहाँ पर ईयर ऑन ईयर भी प्रॉफिट हमें थोड़ा सा बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। तो देखना होगा कि आगे क्या कुछ होता है। वही गाइस अगर बात करें नेट प्रॉफिट की तो नेट प्रॉफिट एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है किसी भी स्टॉक के लिए। तो वही हम डिस्कशन करने वाले इस वीडियो में। तो seventy four point thirty six percent तक प्रमोटर्स की होल्डिंग है। जो गाइस होल्डिंग्स की मैं बात कर रहा हूँ तो 74.36 परसेंट की होल्डिंग है प्रमोटर्स की। तो यहाँ पर जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। और वही मैं आपको यहाँ पर स्क्रीन पर मैं बता रहा हूँ कि जो होल्डिंग्स है 74.36 परसेंट के आसपास की होल्डिंग है। वही अगर पब्लिक होल्डिंग की मैं बात करूँगा तो thirty twenty five point sixty two percent की होल्डिंग यहाँ पर सिर्फ पब्लिक की आपको देखने को मिल जाएगी। तो होल्डिंग भी यहाँ पर काफ़ी दमदार है, तो यहाँ पर काफ़ी दमदार तरीके से बढ़ सकता है आने वाले टाइम में भी। तो गाइस अगर बात करूँ मैं यहाँ पर टॉप होल्डर्स की, टॉप होल्डर्स के बारे में अगर देखा जाए तो टाटा टेली सर्विस लिमिटेड की अगर बात करें तो अड़तालीस पॉइंट तीस परसेंट की होल्डिंग है, तीस परसेंट की होल्डिंग आपको दिख जाएंगे अड़तालीस पॉइंट। और वही अगर टॉप होल्डिंग्स की मैं बात करें तो टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड की पर उन्नीस पॉइंट अट्ठावन परसेंट के आसपास दिख जाएंगे। वही Tata Tata the Tata power company की दिख जाएंगे सिक्स पॉइंट फोर्टी एट परसेंट के आसपास की। वही गाइस अगर देखा जाए तो बॉडीज कॉर्पोरेट की अगर देखी जाए तो zero point seventy nine percent के आसपास है। एच की भी अगर देखें तो zero point seventy six percent है। वही अगर एन आर आईज़ की देखी जाए तो ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी सेवन है। तो यहाँ पर क्लियरिंग मेंबर्स की भी काफ़ी कुछ होल्डिंग है। तो गाइस जो होल्डिंग्स थी मैंने आपको बता दी है। और अगर आपको लॉन्ग टर्म के हिसाब से, अगर गाइस आपको लॉन्ग टर्म के हिसाब से और स्टॉक में अपना पैसा लगाना है तो बिल्कुल आप इसमें अपना पैसा लगा सकते हो, बिल्कुल आप इसमें अपना पैसा लगा सकते हो गाइस, क्योंकि ये stock year on year year on year अच्छे प्रॉफिट देने वाला है। क्योंकि ये स्टॉक के पीछे टाटा आएगा, स्टॉक स्टॉक में इसका नाम ही टाटा है और टाटा जो स्टॉक है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग नेम हम कह सकते हैं, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। और गाइस वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.